नमस्कार स्वागत है आपका राज्य सभा समचार में मैं हूँ आपके साथ अम्रितार चौरसिया शुरुवात करते हैं सुर्ख्यों के साथ सीमा पर यथा स्थिती बदलने की चीन की कोशिश का भाते सेना ने सैयम और शौरे के साथ दिया जवाब लद्दाक सीमा पर घटनकरम के बारे में रक्षम मंत्री राजना सिंग का राज्य सभा में बयान कहा सेना हर्ट चुनोंती सेने पटने में सक्षम सदन ने एक सुर में में कहा पूरा देश जवानों के साथ देश में कोरोना संक्रमित लोगों में से मृत्यों दर को एक विद्दी से कम रखने का प्रयास राज्य सभा में के इंदी स्वास्तमन्ती डॉक्टर हर्ष बर्दर ने कोविड महामारी और उसे लेकर सरकार का पक्ष किया साथ भारत का रिकवरी रेट दुनिया की कई देशों में बहतर गोरोना के मद्दिनजल सदन की कारिवाही के दौरान हर समय मास्क पहननी समय सभी एहतियाती उपायों का पालन करें इस्तांसर सभापती वेंकनाडू ने सदस्यों को सदन में बैठ कर अपनी बात कहने और आवंकित समय सीमा का पालन करने के भी दे निर्देश लद्दाक सीमा पर घटनकरम के बारे में रक्षा मंतीर राजना सिंग ने आज राज्य सभा में बयान दिया उन्होंने कहा कि लद्दाक के गलवान घाटी में चीन की ओड से की गई सेना का भारतिय सेना ने सयम और शौरे के साथ जवाब दिया रक्षा मंती ने कहा कि भारतिय सेना ने हर चुनावती का डटकर सामना किया है देशित में हमें कितना ही बड़ा और कितना ही कड़ा कड़ा उठाना पड़े सभापती महोदे हम पीछे नहीं हटेंगे मैंने इस पश्च तरीके से हमारी चिंताओं को चीनी प्रक्ष के सामने रखा है जो उनकी बड़ी संख्या में टूफ्स की तैनाती आक्रामक रवया और एक तरफा इस्टेटस को बदलने की कोशिस से संबंधित था इन सब सारे बुद्धों को अपने काउंटर पार्ट के सामने हमने रखा है और मैंने दो टूफ सब्धों में यस बश्ट किया कि हम इस मुद्धे को सांधिपुंधंसे हल करना चाहते हैं और हम चाहते हैं कि चीनी प्रक्ष हमारे साथ मिलकर काम करें वहीं हमने यह वी असपश्ट कर दिया कि हम भारत की एकता, संप्रवुता और खंड़ता की रक्षा के लिए पूरी तरह से प्रतिवद्ध हैं यह वी हमने पूरी तरह से पश्ट कर दिया हमने चाइनीज साइड के साथ डिप्लमेटिक और मिलेटरी इनगेज्मेंट बनाये रखा है इन डिस्कुशन्स में तीन की प्रिंसपल्स हमारी एप्रोच को समापती महोदे तरह करते हैं पहला दोनों प्रप्ष को एर्शी का सम्मान और कडाई से पालन करना चाहिए फर्संट ऑद किसी भी प्रफ को अपनी तरफ से यहांझा सिस्ट का यह प्राद्विद्धकों का उलंगन करने प्रियास नहीं करना साईए थर्ड, दोनों पक्षों के भी सभी सम्झोतों और अंडरिस्टेंडिंग का पूरतया पाल्म करना शाहिए चाइनीज साइड की ये पोजिशन है कि इस्थिट को एक जिम्मेदार धंगते हैंडल किया जाहिए और द्वी पक्षी सम्झोतों ये प्रोटकोल के अंसार शान्त ये इस्थिरता सुरिश्चित किया जाना शाहिए रक्षम अंत्री के बयान पर सभापते वेंक्यानाडियो ने कहा कि भारत नहीं आज तक कभी किसी दूसरे देश पर आक्रमन नहीं किया है मैं सभापती के नाते एक वेक्या करना जाता हूं देशों अन्शिकर के लिए और पुरा विस्व के लिए भारत का परमपरा भारतिया स्व्कृति हमेशा वोसुदाइका कुटूमबकम सर्वे जना सुकिनो भावन्तू हमारा पुरा इतिहास में हजरों साल में हमने कभी भी किसी देश के उपर हमला किया ने एक ऐसा कोई उदाहन भी नहीं है यह हमारा परमपरा है उसी परमपरा को हम आगे रख रहे हैं और हमाई साथ संसेदे मौमलों के संपादक अरविन कुमार सिंग जोड़े हैं उनका सीधा रुख करेंगे अरविन जी आज रचसभा में रक्षमंत्री राजना सिंग ने जो सरीके से भारती सिना के सौर्य और श्रयम की बात कही उन्होंने सीमा पर यथा स्थिती बदलनी की चीन की कोशश का भारती सिना ने जवाब दिया है इसको लेकर तमाम बयान दिया है इसके लावा और भी विधाई कामकाज की बात करें तो कैसा रहात कर दें अमर्ता आज कोई बिधाई कामकाज तो उच्छादर में नहीं हुआ लेकिन सभाबाती जी का सुरू से ही फोकस रहा है कि जो महत्पूर्ण और जोलन्त मुद्धे हैं जिन पर सांसत बात रखना चाहते हैं उन पर खुलकर चर्चा होनी चाहिए इसलिए लडाक का जाया गया और बड़े ही महत्पूर्ण सुजाओ आए और सभाबती जी ने भी जैसे सांस्दों को कहा कि सभी मास्ट पहने और जो भी अधिक्तम कोसिस करें कि कोई संक्रमन किसी तरीके इसना पहले और उनके निर्देश पर इतने सारे सुरुक्षा की इंतिजाम किये गए हैं आप समझ लें कि वो सारी चीजे बाकाइदा इस परिसर में नजर आ रही हैं और जो दूसरी आपने जो महत्पूर्ण बात कहीं जो लडाक का मुद्दा है वो उसको हर भारती जानना चाहता है रक्षा मंत्री जी ने खुल कर बाते रखी और नेता विपक्ष गुलाम कि वो से उठाए जा रहे जो कड़म हैं जो और किज़ें है अपने तरफ से कुछ बाते रही हैं रख्य और रचामंती ने उसका इस्पस्टी करड़ भी दिया तो रच्छा मंती का बयान बहुत ही तथयात्पक्त है और साथी साथ यह भी बताता है कि किस तरीके की तैयारी की जा रही है तो अमस्ता कुल्मिलाकर के बहुत ही महतपूर है और सभापती जी के लोगों मेले उनकी ङक मिटिंग करे तो कुल्मिलाकर कि उच सदन में जो सास्त और परिवार का लान मंती हैं फरवरी के बाद है तीसरी महत्पूर्ण बात है जिसमें उन्होंने पूरे देश के सामने रखा है जी अर्विन जी बहुत शुक्रिया अहम जानकारी के लिए आपका और राज्यसभा में कोरोना महामारी और सरकार की कदमों पर केंद्रिय स्वास मनत्री डॉक्टर हर्शवर्धर ने इचरचा का जवाब दिया उन्होंने कहा कि देश में बेहतर क्लिनिकल प्रबंधन से recovery rate कई देशों से बेहतर हुआ है केंद्रिय स्वा समंत्री ने कहा कि भारत ने इस साल जन्वरी में अपनी COVID-19 जाच लैप सुविधा को एक से बढ़ा कर आज हजार से अधिक प्योग शालाओं में कर दिया है उन्हों ने कहा कि कोरोना काल में करीब 64 लाग प्रवासी मजदूरों को ट्रेन के जरिये उनके घरों तक पहुचाए गया COVID-19 के दोरान भी COVID-19 के इतने बड़े खत्रे को साथ लेकर जब चल रहे थे लोग उस परिस्तिती में भी 64,000,000 जो है हमारे migrant workers को trains के माध्यम से हमारे रेल मंत्रा लेने बसों के माध्यम से जो है अपने अपने states के अंदर भीजा आज कल यहां पर बात की थी आनंच शर्मा जी ने सिरफ उनको मैं बताना चाहता हूं उन्होंने पीसीजी के बारे में क्योंकि कुछ लोगों का इन चीजों के बारे में भी बहुत इंटरस्ट रहता है तो इसके बारे में मुझे इतना ही कहना है कि पीसीजी के संदर्ब में छे क्लिनिकल ट्राइल Clinical Trial Registry of India में register हुए है और ICMR छे साइट्स के ओपर इन ट्राइल्स को जो है कर रहा है और इसे पहले केंदे स्वास मंत्री डॉक्टर हर्सवर्धन के बयान पर उच्छ सदनमी सदेस्यों ने अपनी बात रखी NCP के प्रफुल अपर्टेल ने कहा कि COVID-19 के खिलाफ मिल जुलकर लड़ना सबकी सामुहिक जिम्मिदारी है BSP के वीर सिंग ने कहा कि कोरोना काल में आसंगठितिक श्वेत्र के मजदूरों को सबसे जादा परिशानी हुई है वहीं BJP के डॉक्टर सुधान शुत्रिवेदी ने कहा कि प्रधान मंत्री नरेद मोदी ने कोरोना के शुरुवाती दौर में ही सब ही के साथ समन्वे से बात की और उनके द्वारा उठाए गए कदमों की सबने सराहना की आज बहुत सारी समस्या है साथ आज रेमजी सिवीर जैसी दवाई आज ऑक्सिजन के सिलिंजर कल्ट मैं बयान पढ़ रहा था कि ऑक्सिजन की सिलिंजरों की कोई कमी नहीं है मैं आपको दावे के साथ के सकता हूँ भुआ को पड़ी मात्रा में कमी है रेम रिसी वीर की कमी है और यह सारी परशानी अगर एक तरीके से सामुईक तोर से अगर हमने अभी आज भी नहीं नहीं लडी तो कल समस्या और भारी हो सकती है प्रदान मंत्री जी ने एक सामान्य नर्ष से बात की थी तो उस नर्ष का मनोभाव आप उस चित्र में देखते तो वह देखते बन रहा था जो कहीं ने कहीं इस बात का प्रमार था कि बड़े बड़े राष्टा ज्यक्षों से लेके और एक सामान्य स्वास्त कर्मी तक प्र था प्रोड़िक्षन है क्ई हजार गुना बढ़ गी है क्ई हजार गुना प्रोड़िक्षन बनने का मतलब है कि अनका मुनाफ़बी बहुत हो गया है तो मेरी लिक्वेस्ट ते गामन से किये साबन की कीमत प्रटिकुरली लाइफ गाई जो गरीब आदमीं की साबन है उसकी कीमत आधी करनी चाहिए और सनिटाइजर की कीमत भी आधी करनी चाहिए ताके हर आदमीं को पहुंच सके और आक्सीजन उबलब्ध होना चाहिए और इसी के साथ राज्य सभा समचार में इतना ही तीज़े एज़ासत आप देखते रहे हैं राज्य सभा टीवी नमस्का